बात करते हैं मौर्ण परसाशन की रूप रहता चंडुत मौर्ण के समय में ही निर्धानी तो चुकी थी लेकिन बाद में भी ये व्यवस्ता कुछ परिवर्थी तेवं संसोधित रूप में चल की रही मौर्ण परसाशन ने राजा परसाशन का परधान होता था और राजा को परसाशनी कार्जों में सहयोग देने के लिए एक मंत्री मंदल होता था जिसमें तीन या चार सबस सामिल होते थे मंत्री मंदल के अलावन एक मंत्री परसब होता था जिसमें 12, 16 या 20 सबस सामिलों के थे संराज के बरे अधिकारी को तिर्थ या महमात कहा राता था कोर्थिल की रचना और सास में तिर्थ की संक्या अठारा बताई गई है बिहीं दिभागों के अध्यक्स को मर्जिस्टिट नहागया मेगासनी की रचना इंडिका से पाखी पुत्र के नगर परसाशन के विश्य में जानकारी तो बिलती ही है तो असुक्त के सवे में परसाशन की सबसे चोटी कैइं गराम थे तो एक परसाशन की सबसे बरी काइं प्राम थे तो असош पके चअला प्रांद में प्रांतों की संक्या खौसति नमर एक अवन्ती इसकी राधानी उर्जयन थे अर्शो कभी पर बेश्चेंज पहले अवन्ती का राजपा था उत्रा पत इसकी राधानी तक सिरा थे दचिना पत इसकी राधानी स्वर्ण गिरी थे कली इसकी राधानी थोस्ली थे कली इसकी राधानी तोसली थी प्राच या तुरी परदेश इसकी राधानी पाटिये कुद थी हम देखते क्या है मौड काल में गुप्चर विभास का परदान महा मात्या सब नाम का तिकारी होता था मौड काल में दो तरह के गुप्चर को ते थे संस्था एवन संचर पूर्ठीश को रक्षिन के नाम से पुकारा गया तो वहीं पूलीस को रक्षिन के नाम से पुकारा गया मौट १ाल्वे थोत रह रहते हैं धर्मस्थ्निया न्यालय एवट कर लेज़ा सोजार दू ने हधम पुष्धार तो कर दार दुषा गया जब लाट सबकति रूपरिया परिशा समज़े दीवा काल सब्स helmets मामला उसे कहा गया जब लड़ाई धर्या से समंधित मामला आगाला जाए मौर्जकाल की बात करते हैं तो बंगला देशे से महा अस्थान अगले अब उस्तर परदेशे से सहरगोरा नामस अगले से पता सब्काहे थी आपका खाली सिति में घ्राज की उसे जन्ता को आतिक सहार्टा दी जाती थी तो देखते हैं कि मौर्जकाल में घ्राज कर उपज का एक बठा छे मार्ट लिया जाता था मौर्जकाल में सरकारी घ्राज को सीता घ्राज कहा जाता था और सीता घ्राज की देखरे करने वाले परदान अधिकारी को सीता घ्राज कहा जाता था मौर्ज कालबे अदें मातरत वैसे भुमिय गा गया जिस भुमिय पर बिना परसा के अच्छी क्रिसी होती थी मौर्ज कालबे सब्सके पर्चली सिंच का फंता या चांदी का बना हुआ था मौर्ज कालबे सिंच के देशन टर्ले का का रूप दर्सक नामत अधिकारी करता था मौर्ज कालबे एग्रोनोमोई नामत अधिकारी करता सरत का निर्मा करता था मौर्ज कालबे ब्यापारियों के समू को सांत वह कहा लाता था कबारी ब्यापार की संस्कार को स्रेनी कहा लाता था सेरिनिक अपना एक नियाले होता था जिसके परभवान को महास्त्रेश्टी कहा जाता था मौर्ड काल का बीथिये वर्ष असार था इसे कि इसमें हम जुलाई करते हैं बीथिये वर्ष उसे करते हैं साल के जिस मंद में पूरे शाल के आए और वेथिये वर्ष उसे बीथिये वर्ष तरह गया मौर्ड काल बनी एक परकार था भार्मी करता तो मौर्ड काल में वीस्टी जे सिक्कर की जानकारी ने की है इसके तहब वैस्टी से काम लिया जाता था और बदले में कुछ दिया नहीं जाता था यही कारण है कि बड़सु पुराई मौट परसाशन को दिख कर या कहा लग सकता है ओल्डीज को क्योंकि यह मौट परसाशन क्या हो सकता सिर्फ भारत नहीं संसार के हर देश में है क्योंकि किसी देश की परसाशन अच्छी हो तभी उस देश की जिन्दगी निर्वर करती है यह कि उस देश की खुबसूरती उस देश की अच्छी परसाशन पर दिख करता इसकी मौट परसाशन का आधार को देश को देश को है इसकी खुबसूरत परसाशन को देख करता है ओल्डीज